हेलो स्टूडेंट, आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो हमने पिछले वीडियो में यहाँ पर फिरोज तुगलक का कैप्टन यानी हबीब नामक यंत्र से दो अशोक स्तंभ को लाने का जो है हमने बताया था और ये अम्बाला के टोपरा और इसको मेरठ यहाँ से लेकर आया था और इसका वर्णन जो सबसे पहले सीरत फिरोज शाही में हमें मिलता है और तारीख फिरोज शाही में भी जो है इसका क्या किया गया है, उल्लेख किया गया है। फिरोज ने कटेहर कटेहर यानी कि रोहिलखंड के शासक लड़ाकू खड़ा खड़कू ना खड़ लड़ाकू खड़कू के विद्रोह का क्या किया था इसने, दमन किया था और कत्लेआम किया था। फिरोज ने बंगाल को जीतने के लिए 1353 ईस्वी व 1359 में दो बार प्रयास किए बंगाल को, लेकिन वो क्या हो गया, असफल हो गया। समकालीन बंगाल शासक क्रमशः हाजी इलियास व सिकंदर खान थे। बंगाल से लौटते समय 1359 में फिरोज ने उड़ीसा में जाजनगर पर हमला कर दिया और गजपति शासक ने अधीनता स्वीकार करवाई। फिरोज शाह ने पुरी के जगन्नाथ मंदिर को लूटा था। फिरोज का अंतिम सैन्य अभियान जो है थट्टा, सिंध के थट्टा पर 1362 ईस्वी से लेके हुआ था। अफीफ के अनुसार सिंध का अभियान सर्वाधिक जो है कुव्यवस्थित सैन्य अभियान था। सिंध व गुजरात के विरुद्ध अभियान फिरोज का सबसे लंबा अभियान था, सिंध और गुजरात। तो हम दो ही तो अभियान देखते हैं, तो बंगाल वाला जो असफल हो गया वो सिंध वाला या गुजरात वाला, वह गुजरात वाला। तो इस ये सब ये वाला सिंध वाला जो है सबसे लंबा था। फिरोज के सिंध पर प्रथम अभियान के समय यह कहावत प्रसिद्ध हो गई कि देखो शेख प्रथा, सूफी इब्राहिम शाह आलम का कलाम, एक तुगलक को तुगलक, एक तुगलक तो मर गया, दूसरा को जरा संभालो। तो ये कहावत जो है फिरोज शाह तुगलक के समय जो है प्रसिद्ध हो गई थी। फिरोज शाह तुगलक के शासन में जिस एकमात्र उमरा ने विद्रोह किया था वो है मलिक शमशुद्दीन दमगानी। तो यहाँ पे विद्रोह उलेमाओं के द्वारा कम हुआ क्योंकि उसने इस्लाम की सारी चीजें जो है वो प्रशासन में, शासन में जो है लागू करी थी, इसलिए कम दिखाई देता है। सिर्फ एक का ही मलिक शमशु शमशुद्दीन दमगानी। और अफीफ जो है फिरोज के लाभदायक राजस्व सुधारों के परिणामों का उल्लेख करते हुए लिखता है कि उसने लोगों की इतनी समृद्धि बढ़ी कि लोग जो है अलाउद्दीन के शासनकाल को भूल गए तथा कृषक वर्ग की ए, कोई ऐसी स्त्री नहीं थी जिसके पास आभूषण ना हो। तुगलक काल जो है वजीर पद का स्वर्ण युग था। तुगलक काल जो है वजीर पद का स्वर्ण युग था।
फिरोज के काल में वजीर पद जो है चरमोत्कर्ष पर पहुँच गया था। मोहम्मद बिन तुगलक का वजीर ख्वाजा जहाँ था। ख्वाजा फिरोज का वजीर मलिक मकबूल था, जिसे खान जहाँ की उपाधि दी गई। यह तेलंगाना यानी काकतीय राज का ब्राह्मण था, जिसने इस्लाम कबूल कर लिया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने मलिक मकबूल को 1332 के वारंगल अभियान के समय उस समय पकड़ा, जब उसके पिता गयासुद्दीन तुगलक ने उसे प्रताप रुद्र देव से बकाया वसूल करने के लिए क्या किया था, भेजा था। फिरोज तुगलक खान जहाँ तेलंगानी को भाई कहता था तथा उसे दिल्ली का वास्तविक शासक भी कहा। खान जहाँ को थर्टीन लाख टंका वार्षिक वेतन मिलता था। उसका मूल नाम जो है नगया यानी कि गन्ना था। थर्टीन सिक्सटी नाइन में मलिक मकबूल की मृत्यु हो गई। गयासुद्दीन तुगलक परामर्श के लिए भूतपूर्व वजीर ख्वाजा खातिर, ख्वाजा महजब तथा निजामुल मुल्क जुनैदी को आमंत्रित कर सलाह क्या किया करता था, लेता था। फिरोज तुगलक ने हौस खास के अपने प्रधानमंत्री खान जहाँ तेलंगानी का मकबरा बनवाया। तेलंगानी के मकबरे की विशेषता यह है कि दिल्ली में निर्मित प्रथम अष्टभुजीय भुजाकार जो है मकबरा है। खान जहाँ तेलंगानी का जो मकबरा है वो दिल्ली में निर्मित प्रथम अष्टभुजाकार मकबरा है। फिरोज ने सिक्कों पर अपने नाम के साथ पुत्र अथवा उत्तराधिकारी फतेह खां का नाम भी अंकित करवाया। फतेह खां जो है उसका उत्तराधिकारी। फतेह खां की मृत्यु के बाद उसके पुत्र तुगलक शाह यानी कि गयासुद्दीन द्वितीय को अपना उत्तराधिकारी जो है घोषित किया था। अब उसके उत्तराधिकारी देख लेते हैं। फिरोज के बाद उसका पुत्र पौत्र तुगलक शाह गयासुद्दीन तुगलक द्वितीय गद्दी पर बैठा। उसके बाद जो है अबू बक्र मोहम्मद शाह, अलाउद्दीन सिकंदर शाह गद्दी पर बैठे। तुगलक वंश का अंतिम शासक नसरुद्दीन महमूद थर्टीन नाइन्टी फोर से लेके फोर्टीन फोर्टीन हंड्रेड ट्वेल्व था। इसके समय समय ही जो है तैमूर ने थर्टीन नाइन्टी एट में भारत पर आक्रमण किया। यह आक्रमण तुगलक वंश के लिए घातक सिद्ध हुआ। नसरुद्दीन महमूद के समय ही एक नए कार्यालय वकील ए सुल्तान की स्थापना हुई। नसरुद्दीन महमूद का वजीर जो है मल्लू इकबाल था। आगे देखते हैं, नसरुद्दीन महमूद दिल्ली का अंतिम तुर्क सुल्तान था। नसरुद्दीन महमूद ने के साम्राज्य के बारे में लोग कहते हैं कि जहां पनाह की सल्तनत दिल्ली से पालम तक फैली थी। तो ये किसके लिए है? नसरुद्दीन महमूद का लिए ये जो कथन लोगों ने कहे थे। नसरुद्दीन महमूद की ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड ट्वेल्व में मृत्यु हो गई और दिल्ली में अमीरों ने अफगान दोआब के फौजदार दौलत खान लोदी को सिंहासन पर बैठाया, जिन्होंने 1414 तक जो है शासन किया। तुगलक वंश के पतन का मुख्य कारण जो है फिरोज के आयोग अधिकारी थे। अब यहाँ पर तैमूर के बारे में भी देख लेते हैं, फिर सैयद वंश जो है शुरू होगा। तो तैमूर आक्रमण देख लेते हैं, थर्टीन नाइन्टी एट में हुए थे तैमूर आक्रमण, नाइन थर्टीन नाइन्टी एट ईस्वी में। तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर तुगलक वंश के दो सुल्तान शासक कर रहे थे, दिल्ली से नसरुद्दीन महमूद और दूसरा फिरोजाबाद से नश फिरोजाबाद से नुसरत शाह। और तैमूर ट्रांस ऑक्सियान के चगताई तुर्क था। उसने खैबर दर्रे को पार कर भारत पर आक्रमण किया एवं दिल्ली में पंद्रह दिनों तक क्या की, लूटपाट की। तैमूर का मूल नाम जो है तामेर लाने, यानी तैमूर का अर्थ जो है लो, लोहा था। तैमूर के आक्रमण के समय भटनेर का शासक कमलुद्दीन था, जहां मुस्लिम स्त्रियों ने जौहर किया था। तैमूर की आत्मकथा तुर्की भाषा में तुजुके तैमूरी यानी मलफूजाते तिमूरी का फारसी भाषा में क्या किया था, अनुवाद अबू तालिब ने किया था। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट थे जो कि तुगलक वंश से। अब जो है आगे हमारा सैयद वंश चलेगा। तो ये हमारा यहाँ पर जो है मिडिवल, यूट्यूब पर जो है मिडिवल चल रहा है और अनअकैडमी पर मेरा जो है एंशिएंट वाला चल रहा है। तो जिसको भी फ्री ऑफ कॉस्ट में वहाँ पर देखना है वो भी जुड़ सकता है। अगर किसी को सब्सक्रिप्शन लेना है अनअकैडमी का तो आप जो है कोड टाइप करेंगे E K T A N E T, तो आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसमें लगभग लगभग आप जो है दो साल कर लीजिए। दो साल में जो है आपकी जितनी ट्यूशन फ़ी आपने स्कूल टाइम में पढ़ा होगा हज़ार रुपये में, उससे भी कम हो जाएगी थोड़ी सी, क्योंकि टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दो साल बहुत होता है, आपका फाइनली जो है क्लियर हो जाएगा। और इसमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना कि नहीं इस साल नहीं अगले साल थोड़ा और कर लेंगे। ये आप जितने जल्दी आप नेट क्लियर करेंगे और या आप जे आर एफ क्लियर करेंगे, आपको उतना ही फ़ायदा होगा। तो इसलिए बिना टाइम गवाते हुए आप एकता नेट टाइप डालिए कोड और आपको टेन परसेंट और तो आप सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें सैयद वंश की बातें हम करेंगे। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।